नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel GK zone में। तो गाइज आज मैं लेकर आ गई हूँ जेपीएससी पेपर टू का प्रैक्टिस सेट नंबर सिक्स कंप्लीट करने वाले हैं जेपीएससी पेपर टू का प्रैक्टिस सेट नंबर सिक्स का फुल क्वेश्चंस। तो वीडियो को शुरुआत से अंत तक जरूर देखिएगा। तो चलिए गाइज स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, नागवंशी शासन व्यवस्था में रैयतों से कर वसूलने की जिम्मेदारी किस किसे प्रदान की गई थी? तो नागवंशी शासन प्रणाली में मतलब नागवंशी शासन व्यवस्था में रैयतों से कर वसूलने की जिम्मेदारी किसे प्रदान की गई थी? इसका आंसर है मानकी को। अब आप लोगों ने कहा है कि एक्सप्लेनेशन भी मैं पढ़कर सुना दूं, इसलिए मैं सुना देती हूँ। नागवंशी शासन व्यवस्था में प्रारंभ में आम रैयतों से लगान की वसूली नहीं की जाती थी, परंतु बाद में संपूर्ण राज्य में कर का भार नागवंशी शासन व्यवस्था पर पड़ने लगा, जिसके बाद रैयतों से भी लगान वसूलने की व्यवस्था शुरू कर दी गई और कर वसूलने की जिम्मेदारी पढ़ा के प्रमुख मानकी को दी गई। तो I hope समझ गए होंगे कि पहले जो है आ, हाँ माँ दे दिया था। हाँ, तो पहले क्या होता था कि जनता से जो है कर वसूला नहीं जाता था, लेकिन आपको पता होगा कि जहांगीर के शासनकाल में कर नहीं देने की वजह से नागवंशी राजा दुर्जनसाल को कैद कर लिया गया था बारह वर्षों के लिए। तो नागवंशी रियासत पर जो है कर देने का बोझ आ गया था, तो उन्होंने जनता से यानी रैयतों से कर वसूलना शुरू कर दिया। इस प्रकार से नागवंशियों में भी कर वसूलने के का सिस्टम चलने लगा और इसकी जिम्मेदारी पढ़ा के प्रमुख मानकी को दी गई थी। नेक्स्ट है, मुंडा शासन व्यवस्था में पाहन का सहयोगी कौन होता है? तो पाहन का सहयोगी होता है पुजार और पनभरा दोनों। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। मुंडा शासन व्यवस्था में गांव के धार्मिक प्रधान को पाहन कहते हैं और उसका सहयोगी पुजार या फिर पनभरा होता है। नेक्स्ट है, तो मुंडा शासन व्यवस्था का संबंध किससे है? मुंडा जनजाति से। तीसरा है, उन्नीस सौ चौंतीस पैंतीस में गठित ढोकलो सोहर महासभा के बारे में कौन सा कथन सत्य है? पहला है, इस महासभा द्वारा पंचायती राज व्यवस्था का समर्थन किया गया। यह बिल्कुल गलत है। पंचायती राज व्यवस्था का समर्थन नहीं किया गया, बल्कि इसका विरोध किया गया था। दूसरा क्या है, इस महासभा द्वारा जाति व्यवस्था का विरोध किया गया। यह भी कथन गलत है। उन्होंने जाति व्यवस्था का समर्थन किया था। यानी इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option number D. ढोकलो सोहर खड़िया जनजाति की पारंपरिक शासन व्यवस्था है। उन्नीस सौ चौंतीस पैंतीस में खड़िया समाज के सशक्तिकरण हेतु अखिल भारतीय स्तर पर ढोकलो सोहर महासभा का गठन किया गया था। इस महासभा ने जाति प्रथा का समर्थन किया, जबकि पंचायती राज का विरोध किया था। तो आगे इसमें जो है, पहला तो याद रखिए ढोकलो सोहर का संबंध किससे? खड़िया जनजाति से। और दूसरा ये भी याद रखिए कि कौन सा ईस्वी में हुआ था, क्योंकि ये भी पूछा जाता है, खास करके स्टेटमेंट वाले सवाल में जो है हमेशा डेट जो है बदल कर ही दिया जाता है। तो चौंतीस पैंतीस याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं चौथा नंबर, पढ़ा पंचायत शासन व्यवस्था में सर्वोच्च न्यायालय की भांति है। पढ़ा पंचायत शासन व्यवस्था में सर्वोच्च न्यायालय की भांति, सबसे पहले तो पढ़ा पंचायत शासन व्यवस्था का संबंध किस जनजाति से है? उरांव जनजाति से। और इसमें सर्वोच्च न्यायालय की भांति कार्य करता है पढ़ा दीवान। पढ़ा पंचायत शासन व्यवस्था में पढ़ा दीवान सर्वोच्च न्याय न्यायालय की भांति कार्य करता है। नेक्स्ट है पांचवा नंबर, खड़िया जनजाति में ढोकलो सोहर का चुनाव कितने वर्षों के लिए होता है? ये क्वेश्चन जो है दो तीन सेट में रिपीट हो चुका है, इसलिए अभी तक आपको अगर आपने पूरा देखा होगा तो आपको याद ही हो गया होगा, तीन वर्ष होगा इसका आंसर।
तो संपूर्ण खड़िया समाज की बैठक को क्या कहते हैं? ढोकलों के नाम से जानते हैं। और खड़िया जनजाति द्वारा वार्षिक रूप से ढोकलों का आयोजन किया जाता है, जिसमें सभी गांवों के प्रमुख प्रतिनिधि शामिल होते हैं। नेक्स्ट है छठवां नंबर सवाल, मुंडा मानकी शासन व्यवस्था में दिहुरी का सहयोगी होता है। तो मुंडा मानकी शासन व्यवस्था किस जनजाति से? वो जनजाति से है। और इसमें दिहुरी का सहयोगी कौन होता है? यात्रा दिहुरी। तो अगर आप चाहेंगे तो शासन व्यवस्था से संबंधित वीडियो भी मैं लाऊँगी, अगर आप कमेंट करेंगे, दो कमेंट अगर किसी ने किया तो मैं वीडियो जरूर बनाऊँगी। तो चलिए आगे देखते हैं। पहाड़िया जनजाति की जाति पंचायत को निम्नलिखित में से किस नाम से जाना जाता है? पहाड़िया जनजाति की जाति पंचायत को क्या कहा जाता है? भैयारी और जाति गोठ दोनों कहा जाता है, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो पहाड़िया जनजाति की जाति पंचायत को भैयारी या फिर जाति गोठ कहते हैं। आठवां है, बिहार स्टूडेंट कॉन्फ्रेंस के सोलह अधिवेशन, सोलहवें अधिवेशन जिसकी अध्यक्षता सरला देवी ने की थी, कहाँ पे आयोजित हुआ था? ये आयोजित हुआ था हजारीबाग जिला में। बिहार स्टूडेंट कॉन्फ्रेंस का सोलहवां अधिवेशन हुआ कब था? इक्कीस, उन्नीस सौ इक्कीस में हजारीबाग में हुआ था, सरला देवी की अध्यक्षता में। और इस कॉन्फ्रेंस को बजरंग सहाय, कृष्ण वल्लभ सहाय, राम नारायण सिंह आदि ने संबोधित किया था। नेक्स्ट है नाइन्थ नंबर सवाल है, कथन है सदानों को दीकू कहते हैं, कारण क्या है? सदान झारखंड में बाहर से आकर बसे। तो ये क्वेश्चन जो है काफी कहाँ चला गया? तो नाइन्थ नंबर सवाल है, सदानों को दीकू कहते हैं, कारण क्या है? सदान झारखंड में बाहर से आकर बसे हैं। तो क्या लगता है इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो दीकू आदिवासियों जो है, दीकू सच में जो है आदिवासी लोग जो है सदानों को दीकू कहते थे। और सदान झारखंड में बाहर से आकर बसे थे, तो हाँ बाहर से आकर ही बसे थे। झारखंड में सदान बाहर से आकर बसे, जिन्हें आदिवासियों व अंग्रेजों ने दीकू कहा। दीकू का अर्थ ही बाहरी होता है, अतः दोनों कथन सही है व कारण कथन की सही व्याख्या करता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option number D. टेंथ है, झारखंड की जनजातियों के संदर्भ में असत्य कथन की पहचान कीजिए। ऑप्शन नंबर वन है, झारखंड की कुल बत्तीस जनजातियां सूचीबद्ध है। दूसरा है, झारखंड की कुल आठ जनजातियों को आदिम जनजाति के रूप में सूचीबद्ध किया गया है। तीसरा है, झारखंड की जनजातियां प्रायः संयुक्त परिवार में रहना पसंद करती है। ऑप्शन नंबर डी है, झारखंड की जनजातियां पितृसत्तात्मक होती है। तो एक सेकेंड, तो इसका ऑप्शन पढ़, पढ़ लिया हमने। अब देखिए, अगर मैं वर्तमान संदर्भ में देखूं तो ये स्टेटमेंट गलत है, क्योंकि झारखंड में तैंतीस जनजातियां हो चुकी है वर्तमान समय में, लेकिन मुझे लगता है जब क्वेश्चन तैयार हुआ होगा तो ये आंकड़े जो है पुराने हैं, तो इसे हम नेग्लेक्ट करते हैं। आठ जनजातियां आदिम जनजाति, ये सबको पता है, और प्राय झारखंड की जनजातियां पितृसत्तात्मक है। ऑप्शन नंबर इसका सी आंसर है गलत, क्योंकि झारखंड के जनजातियां प्रायः एकल परिवार में रहना पसंद करती है। और वर्तमान समय में तैंतीस याद रखिए। मुंडा राजा किसे कहते हैं? मुंडा राजा कहते हैं जयपाल सिंह मुंडा को। तो जयपाल सिंह मुंडा को मुंडा राजा कहते हैं। और इनका जन्म कब हुआ था गाइस? तो इनका जन्म हुआ था तीन जनवरी, तीन जनवरी उन्नीस सौ तीन ईस्वी को।
जयपाल सिंह मुंडा को मुंडा राजा कहा जाता है, जो भारत में प्रसिद्ध हॉकी खिलाड़ी व झारखंड पार्टी के संस्थापक रहे हैं। जयपाल सिंह मुंडा को मुंडा राजा के साथ साथ क्या कहते हैं? मरांग गोमके भी कहते हैं। नेक्स्ट है, पर्यावरण के क्षेत्र में उल्लेखनीय योगदान के लिए निम्नलिखित में से किन्हें पद्मश्री सम्मान से सम्मानित किया गया है? तो पद्मश्री सिमोन उरांव को जो, सिमोन उरांव जो है, इन्हें सिमोन उरांव, तो मैं थोड़ा पानी पी लेती हूँ, मेरा गला बहुत सूख रहा है। बारहवां नंबर सवाल है, पर्यावरण के क्षेत्र में उल्लेखनीय योगदान के लिए निम्नलिखित में से किन्हें पद्मश्री सम्मान से नवाजा गया है? इसका आंसर देखने से पहले मैं बता दूं कि सिमोन उरांव को जो है जल संरक्षण और पर्यावरण की रक्षा के लिए मिला है। अशोक भगत को जल संरक्षण व पर्यावरण की रक्षा के लिए, जबकि रामदयाल मुंडा को झारखंडी कला संस्कृति में उल्लेखनीय योगदान के लिए पद्मश्री से सम्मानित किया गया है। तो इसका आंसर क्या होना चाहिए पर्यावरण के क्षेत्र में? ए और बी। ओहो, ए और बी। जी, जी सिमोन उरांव को जल संरक्षण और पर्यावरण की रक्षा के लिए और अशोक भगत को भी जल संरक्षण व पर्यावरण की रक्षा के लिए पद्मश्री सम्मान से सम्मानित किया गया है। इसलिए हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तेरहवां नंबर सवाल है, कौन सा कथन असत्य है? पहला है सिद्धू कानू चांद भैरव सगे भाई थे, ये कथन सही है। सिद्धू कानू के नेतृत्व में रांची खूंटी क्षेत्र में संथाल विद्रोह हुआ था, तो ये गलत है। रांची खूंटी क्षेत्र में संथाल विद्रोह नहीं हुआ था। आपको पता होगा कि रांची संथाल परगना में नहीं आता है, ना ही खूंटी। तीसरा है अंग्रेजों ने सिद्धू कानू को फांसी दी थी, तो ये सही है। और चौथा है अंग्रेजों ने चांद भैरव को गोली मार दी थी, तो ये भी सही है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option number B. संथाल विद्रोह सिद्धू कानू के नेतृत्व में संथाल परगना क्षेत्र में अठारह सौ पचपन छप्पन में चला, जिसमें इनका साथ इनके दो सगे भाई और बहनें जो है फूलो और झानो ने भी दिया था। बाद में सिद्धू कानू को फांसी दे दी गई और अन्य दो भाइयों चांद भैरव को अंग्रेजों ने गोली मार दी थी। नेक्स्ट है चौदहवां नंबर सवाल, झारखंड निर्माण के पूर्व झारखंड के लिए वनांचल राज्य की मांग की गई थी। तो वनांचल राज्य की मांग कब की गई थी? तो ये भारतीय जनता पार्टी ने वनांचल राज्य की मांग की थी सन 1998 में। झारखंड राज्य के, झारखंड निर्माण के पूर्व झारखंड के लिए वनांचल राज्य की मांग भारतीय जनता पार्टी द्वारा 1998 में की गई थी, जिसे खारिज कर दिया गया था। पंद्रहवां नंबर सवाल देखते हैं, झारखंड राज्य गठन के समय समकालीन पदधारी व्यक्तियों में कौन सा सही नहीं है? पहला, तो झारखंड राज्य का निर्माण हुआ उस समय भारत के राष्ट्रपति कौन थे? के आर नारायणन। दूसरा है प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी थे, बिहार के राज्यपाल सुंदर सिंह भंडारी और बिहार के मुख्यमंत्री राबड़ी देवी। तो कौन सा कथन गलत है? ऑप्शन नंबर सी। तो ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर है। झारखंड राज्य के गठन के समय तत्कालीन बिहार के राज्यपाल कौन थे? वी डी पांडे। तो मैं लिख देती हूँ V C Pandey, V C Pandey. ये कब से कब तक थे? उन्नीस सौ निन्यानवे से 2003 तक। जबकि शेष सभी सही है। भारत के राष्ट्रपति उस समय थे के आर नारायणन, प्रधानमंत्री थे अटल बिहारी वाजपेयी और बिहार की मुख्यमंत्री थी राबड़ी देवी। नेक्स्ट देखते हैं सोलहवां नंबर सवाल, निम्नलिखित में से किस जनजाति का मुख्य पेशा है लोहा गलाना? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? असुर जनजाति का। तो आपको पता ही होगा कि असुर जनजाति का मुख्य पेशा है लोहा गलाना, उसके साथ ही लोहरा जनजाति का भी मुख्य पेशा है लोहा गलाना। <clears throat> झारखंड के असुर जनजाति लौह उपकरण का कार्य करती है तथा लोहरा जनजाति स्वयं को असुरों का वंशज मानती है, अतः ये भी लौह उपकरण बनाने का कार्य करती है। इसलिए हमारा आंसर है ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है सत्रहवां नंबर सवाल, सत्रहवीं लोकसभा में झारखंड से किस पार्टी के एक भी सदस्य निर्वाचित नहीं हुए हैं? सत्रहवीं लोकसभा में झारखंड के किस पार्टी से एक भी सदस्य निर्वाचित नहीं हुए हैं? तो इसका आंसर होगा झारखंड विकास मोर्चा। सत्रहवीं लोकसभा में झारखंड से झारखंड विकास मोर्चा से कोई भी सदस्य निर्वाचित नहीं हुआ है। ज्ञात हो कि वर्तमान में झारखंड विकास मोर्चा का विलय भारतीय जनता पार्टी में हो गया है और सत्रहवीं लोकसभा चुनाव में जो पार्टी भारतीय जनता पार्टी उसे ग्यारह सीटें मिली है। झारखंड मुक्ति मोर्चा एक सीट, राजमहल विजय हांसदा जो है राजमहल क्षेत्र से, और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को एक सीट सिंहभूम क्षेत्र से Geeta Koda, all Jharkhand student union AJSU से एक सीट, गिरिडीह गिरिडीह से चंद्र प्रकाश चौधरी को मिला है। तो ये लोकसभा की बात हो रही है, कौन सी? तो ध्यान रखिएगा, सत्रहवीं लोकसभा में झारखंड से किस पार्टी के? तो विकास मोर्चा से नहीं है। है फूल खुंदी क्या है? फूल खुंदी क्या है? तो ऑप्शन पढ़ते हैं, एक परंपरा, एक आभूषण, एक भोजन या एक वस्त्र। तो ये एक परंपरा है। मंडा मेला उत्सव में जब शिव की पूजा की जाती है तो कुछ श्रद्धालु जो है अंगारों पर नंगे पांव चलते हैं। इसी परंपरा को फूल खुंदी कहते हैं। तो नंगे पांव अंगारों में चलते हैं, उस परंपरा को क्या बोलते हैं? फूल खुंदी कहते हैं। ऐसी आस्था वाली परंपराएं झारखंड के अनेक क्षेत्रों में प्रचलित है। नेक्स्ट है उन्नीसवां नंबर सवाल है, कथन और कारण। झारखंड की जनजातियों में लैंगिक भेदभाव अधिक है। कारण क्या है? झारखंड की जनजातीय समाज मुख्यतः पितृसत्तात्मक है। तो नहीं, इसका आंसर क्या हो जाएगा? केवल कारण सही है। ये कथन जो है बिल्कुल गलत है कि यहाँ पे भेदभाव है। तो सुनिए एक्सप्लेनेशन में क्या लिखा, केवल कारण सही है। क्यों? क्योंकि झारखंड का जनजातीय समाज पितृसत्तात्मक है, किंतु जनजातीय समाज में लैंगिक भेदभाव की इजाजत नहीं है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। बीसवां नंबर है, बासुकीनाथ धाम को नौलखा मंदिर कहते हैं। कारण क्या है? नौलखा मंदिर बनने में नौ लाख रुपए लागत आई थी। तो कारण इसका सही है कि नौलखा मंदिर को नौलखा मंदिर क्यों कहते हैं? क्योंकि इसे बनाने में नौ लाख रुपए की लागत आई थी। लेकिन इसका स्टेटमेंट जो है, कथन बिल्कुल गलत है। इसका कथन गलत है। इसका आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर बी, केवल कारण सही है। तो नौलखा मंदिर बनने में नौ लाख रुपए की लागत आई थी। इस राशि का दान रानी चारूशीला ने किया था। ज्ञात हो कि युगल मंदिर देवघर को नौलखा मंदिर कहा जाता है। युगल मंदिर देवघर को नौलखा मंदिर कहते हैं। नेक्स्ट है, संथाली भाषा की प्रथम लघु काव्य मानी जाती है। तो प्रथम लघु काव्य किसे मानी जाती है? कुकुमू को। ये मैंने कराया हुआ है, अगर आपको याद हो तो। तो ये लिखा किसने है? बाल किशोर साहू ने लिखा है। संथाली भाषा की पहली लघु कथा है ये कुकुमू। नेक्स्ट है, मुखौटा धारण कर नृत्य किया जाता है। मुखौटा धारण कर नृत्य किया जाता है किसमें? छऊ में और कठोरबा नृत्य में। ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर है। छऊ व कठोरबा दोनों नृत्य मुखौटा धारण कर किया जाता है तथा ये दोनों नृत्य जो है पुरुष प्रधान है। नेक्स्ट है तेईसवां नंबर सवाल, झारखंडी वाद्य यंत्र मद, मदन भेरी कैसा वाद्य यंत्र है? तो मदन भेरी कैसा वाद्य यंत्र है? तंतु वाद्य यंत्र, सुशीर, घन या फिर अवनत। इसका आंसर है सुशीर वाद्य।
सुशीर वाद्य है इसका आंसर। तो सुनिए, तंतु वाद्य जो है तार लगा होता है, सुशीर वाद्य जो फूक कर बजाया जाता है, और घन वाद्य जो है जो दो वस्तु के टकराने से आवाज निकलने निकलने निकले तथा अवनद्ध वाद्य किसे कहते हैं? तो घन वाद्य यंत्र क्या है? जो दो वस्तु के टकराने से आवाज निकले, और अवनद्ध वाद्य है जिस पर चमड़ा मड़ा हो। बांसुरी, सहनाई आदि की सहायक के तौर पर बजाई जाती है। इसके अग्रभाग में पीतल की नली जड़ी होती है। समझ गए आप? मदन भेरी जो है बांसुरी, सहनाई आदि के सहायक के रूप में बजाई जाती है। नेक्स्ट है गर्म जलकुंड और जिला। तो क्या लिखा है ऑप्शन क्वेश्चन में है, जो सही सुमेलित नहीं है उसे चुनना है। पहला देखिए झरिया पानी धनबाद में है, बिल्कुल गलत। झरिया धनबाद में, लेकिन झरिया पानी धनबाद में नहीं है। इसका आंसर पहला ही हो जाएगा। तो तपात पानी दुमका में है, सुसुम पानी धनबाद, ताता पानी लातेहार। तो झरिया पानी आखिर है कहाँ? तो ये दुमका में है। झरिया पानी धनबाद में नहीं है, दुमका में है। झरिया पानी जर्म कल, ज, गर्म जलकुंड दुमका जिले में है। वैसे झारखंड सहित पूरे भारत का सबसे गर्म जलकुंड सूरज कुंड हजारीबाग में है, जिसका तापमान है 88 डिग्री सेल्सियस और 190 डिग्री फ़ारेनहाइट। निम्नलिखित झारखंडी पारंपरिक पकवानों में से कौन सा सही नहीं है? पहला, ठेकुआ आटा से बनता है। नेक्स्ट है दूसरा, लखटो मैदा से बनता है। तीसरा, ढुसका चावल से बनता है। उपर्युक्त सभी कथन सही है। इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी, ये गलत है। ठेकुआ तो मुझे लगता है सभी ने खाया होगा, ढुसका भी सभी ने खाया होगा, पर लखटो जो है ये मैंने पहली बार सुना है। उपर्युक्त झारखंडी पारंपरिक पकवान ठेकुआ मुख्यतः छठ पर्व में बनता है, जो कि आटे से बनता है। लखटो भी आटे से बनता है और ढुसका चावल से बनता है। तो लखटो क्या है? आटा से बनता है, आटा। क्या होता है ये मुझे गूगल सर्च करना पड़ेगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित कथन में कौन सा असत्य युग में है? पुस्तक और लेखक, डार्क हॉर्स के लेखक कौन है? नीलोत्पल मृणाल, मतलब मैं ऑप्शन पढ़ रही हूँ। अभी हम देखेंगे बाघ व सुगना मुंडा की बेटी अनुज लुगुन, आदि धर्म रामदयाल मुंडा, मरांग घोड़ा नीलकंठ हुआ, दयामणि बारला। इसका आंसर है ऑप्शन नंबर डी, मरांग घोड़ा नीलकंठ हुआ। ये पुस्तक जो है बहुत बार पूछा जा चुका है और इसके रचनाकार है महुआ मांझी। बाकी सारे जो है सही है। डार्क हॉर्स नीलोत्पल मृणाल, बाघ व सुगना मुंडा की बेटी अनुज लुगुन, आदि धर्म रामदयाल मुंडा और मरांग घोड़ा नीलकंठ हुआ किसने लिखा है? महुआ मांझी ने। नेक्स्ट है सत्ताईसवां नंबर सवाल, झारखंड का हिंदी भाषा का पहला उपन्यास माना जाता है? राजपूतानी शान इसका आंसर हो जाएगा। झारखंड का हिंदी भाषा का पहला उपन्यास है राजपूतानी शान, जो कि 1906 ईस्वी में प्रकाशित हुआ था। इसके रचनाकार है रामचीन रामचीन सिंह वल्लभ। कहीं पे राम चीज होगा, कहीं पे रामचीन लिखा होगा, कहीं पे रामची ही लिखा मिलेगा आपको, सिंह वल्लभ। और अन्य तीन भी झारखंड के हिंदी उपन्यासी हैं। बत्तिया गुल है, गुलमोहर के नीचे, तलहटी के अंधेरे में। तो इसका आंसर है राजपूतानी शान, जिसके लेखक है रामचीन सिंह वल्लभ। नेक्स्ट है, रचनाकार विनोद कवि द्वारा रचित छोटा नागपुर ताल मंजरी किस झारखंडी भाषा साहित्य की रचना है? छोटा नागपुर ताल मंजरी के ये कौन सी भाषा की रचना है? तो ये है पंचपरगनिया, ये पंचपरगनिया साहित्य है।
छोटा नागपुर ताल मंजरी पंचपरगनिया साहित्य के प्रारंभकर्ता विनोदिया कवि की रचना है। नेक्स्ट है मुंडारी भाषा की पहली साहित्य है। मुंडारी भाषा की पहली साहित्य है मुंडारी प्राइमर। मुंडारी भाषा की पहली साहित्य जे डब्ल्यू सी विटली द्वारा रचित मुंडारी प्राइमर को माना जाता है। नेक्स्ट है ओलोन बहा किसकी कृति है? ओलोन बहा किसकी कृति है? ये हो जाएगा जोबा मुर्मू। तो कृति यानी बुक से रिलेटेड क्वेश्चन जो है पूछे, एक दो क्वेश्चन ज़रूर पूछा जाता है, तो इसे अलग से नोट करके ज़रूर रख लीजिए। तीसवा का सवाल का आंसर है ओलोन बाहा, इसका अर्थ क्या होता है? अलंकार पुष्प। जोबा मुर्मू की रचना है, इस रचना के लिए उन्हें बाल साहित्य पुरस्कार भी प्राप्त हुआ है। ओलोन बाहा, जोबा मुर्मू। नेक्स्ट है शोध संस्थान और जिला का नाम, और हमें चुनना क्या है, असंगत कौन सा है। तो पहला देखते हैं चावल रिसर्च सेंटर हजारीबाग, लाह research centre Ranchi, tribal research centre Gumla, Tilhan Medininagar. इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी, ट्राइबल यानी जनजातीय शोध संस्थान रांची में है, शेष सभी जो है सही है। तो चावल रिसर्च सेंटर हजारीबाग, लाह research centre Ranchi, tribal research centre Ranchi और तिलहन रिसर्च सेंटर मेदिनीनगर। झारखंड के किस संस्थान का उद्घाटन तत्कालीन वाइसराय लॉर्ड इरविन द्वारा किया गया था? ये हो जाएगा ISM Dhanbad. Indian school of mines का उद्घाटन 9 दिसंबर 9 दिसंबर 1926 को तत्कालीन वाइसराय लॉर्ड इरविन के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट देखते हैं तैंतीसवां नंबर सवाल, मोहन आहूजा स्टेडियम निम्नलिखित में से किस शहर में है? तो मोहन कुमार मंगलम स्टेडियम भी है एक, और एक है मोहन कुमार आहूजा स्टेडियम। तो मोहन आहूजा स्टेडियम कहाँ पे है? जमशेदपुर में है, और मोहन कुमार मंगलम स्टेडियम बोकारो जिला में है। तो इस सवाल का आंसर क्या है? Option number D, Jamshedpur. Jharkhand के निम्नलिखित खिलाड़ियों पर विचार कीजिए। पहला राहुल बनर्जी, झानो हंसदा, अंशुता लकड़ा और जयंत तालुकदार। उपर्युक्त में से आर्चरी यानी तीरंदाजी से जुड़े हैं कौन कौन? इसका आंसर हो जाएगा सी, एक, दो और चार। अंशुता लकड़ा आपको पता होगा हॉकी खिलाड़ी है। अंशुता लकड़ा झारखंड की हॉकी खिलाड़ी है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? एक, दो और चार। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित व्यक्तियों पर विचार कीजिए। महेंद्र सिंह धोनी, दीपिका कुमारी, प्रेमलता अग्रवाल। उपर्युक्त में से किन्हें पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, तीनों को सम्मानित किया गया है। कौन कौन से ईयर में सम्मानित किया गया है? तो महेंद्र सिंह धोनी को सन 2009 में, दीपिका कुमारी को 2016 में और प्रेमलता अग्रवाल को 2013 में पद्मश्री से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट है, हाल ही में एक विशेष खेल में विश्व के टॉप टेन खिलाड़ियों में दिनेश महतो को चुना गया है। इन्हें किस खेल में पहचान मिली है? तो दिनेश महतो का संबंध कौन सा खेल से है? Lawn ball. लॉन बॉल खिलाड़ियों की सूची में दिनेश महतो को टॉप टेन में स्थान मिला है। नेक्स्ट है सैंतीसवां नंबर सवाल, इनमें से कौन सा कथन सत्य है? तो खेल नगरी जमशेदपुर को कहते हैं, जी हाँ ये सत्य है। जयपाल सिंह के नेतृत्व में भारत ने हॉकी का पहला ओलंपिक स्वर्ण जीता था, सही है। इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, दोनों कथन सत्य है। और ओलंपिक कब जीता था? उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी में।
नेक्स्ट है अड़तीसवां नंबर सवाल है, शहरी मलिन बस्तियों के बच्चों को विद्यालय से जोड़ने हेतु झारखंड सरकार द्वारा इनमें से कौन सी योजना संचालित की जा रही है? तो ये जो है योजना है पंख योजना। पंख योजना का संबंध किससे है? शहरी मलिन बस्तियों, ध्यान रखिए मलिन बस्ती शहरी, शहरी मलिन बस्तियों के बच्चों को विद्यालय से जोड़ने के लिए झारखंड सरकार द्वारा 2017 ईस्वी में पंख योजना की शुरुआत की गई। छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम 1908 की धारा 215 के अनुसार कितने रुपए तक वाद में उपायुक्त के आदेश के विरुद्ध अपील नहीं की जा सकती है? इसका आंसर है सौ रुपए। धारा 215 के अनुसार सौ रुपए से अधिक व पांच हजार रुपए से कम राशि के वाद में न्यायिक आयुक्त के पास तथा पांच हजार रुपए से अधिक राशि के वाद में उच्च न्यायालय के पास अपील की जा सकेगी। नेक्स्ट है चालीसवां नंबर सवाल, छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम 1908 की धारा 200 के तहत किसी जंगम संपत्ति के अधिग्रहण व उसकी बिक्री के बीच कम से कम डैश का अंतराल होना चाहिए, यानी कितने वर्ष का अंतराल होना चाहिए? इसका आंसर है दस दिन। छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम 1908 की धारा 200 के तहत किसी जंगम संपत्ति के अधिग्रहण व उसकी बिक्री के बीच कम से कम 10 दिनों का अंतराल होना चाहिए। नेक्स्ट है इकतालीसवां नंबर सवाल, छोटा नागपुर भूधृति अधिनियम 1869 में उल्लिखित महतोई भूमि का क्या तात्पर्य है? इसका आंसर है गांव के महतो हेतु अलग से रखी गई भूमि को महतोई भूमि कहते हैं। तो चलिए और सब देख लेते हैं हम। महतोई भूमि यानी गांव के महतो हेतु अलग से रखी गई भूमि। मझियस का मतलब होता है गांव के स्वत्वधारियों के लिए आरक्षित भूमि, गांव के स्वत्वधारियों के लिए आरक्षित भूमि। बैठ खेत क्या है? मझियस भूमि पर काम करने वाले श्रमिकों हेतु अलग से रखी गई भूमि। और भूत खेत डाली कटारी या पहनाई गांव के पुजारी अथवा पाहन हेतु रखी गई भूमि है। तो नेक्स्ट देखते हैं बयालीसवां नंबर सवाल, सीएनटी एक्ट में कितनी धाराएं हैं? सीएनटी एक्ट में 271 धाराएं हैं और इसमें कुल अध्याय कितने? 19 अध्याय हैं और दो अनुसूचियां हैं। नेक्स्ट है छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम 1908 की धारा 186 के तहत कुर्की के संबंध में निम्नलिखित में से किसे कुर्की से छूट प्राप्त होगी? तो इसका आंसर पढ़ती हूं मैं। इसका आंसर है डी, एक, दो और तीन। कृषि के औजार व उपकरण, लेखा बही, महिलाओं व बच्चों के कपड़े, इन सभी चीजों की कुर्की नहीं होगी। छोटा नागपुर काश्तकारी अधिनियम की धारा एक सौ छियासी के अनुसार उपायुक्त द्वारा जारी आदेश को लागू करने के दौरान महिलाओं के कपड़े व बिस्तर, कृषि औजार व उपकरण, कृषक के भवन, लेखा बही, घरेलू सेवकों की मजदूरी आदि को कुर्की से छूट प्राप्त है। तो ये याद कर लीजिए, ऑप्शन नंबर 186 में जो है कुर्की के विषय में दिया हुआ है और कुर्की से छूट के विषय में दिया हुआ है।
चलिए आगे देखते हैं। संथाल परगना काश्तकारी अधिनियम उन्नीस सौ उनचास के प्रावधान निम्नलिखित में से किस ज़िले में लागू नहीं होते हैं? तो एसपीटी एक्ट जो है संथाल परगना के छह ज़िले में लागू होता है। जो जिला एसपीटी में नहीं पड़ता उसमें लागू नहीं होगा। तो ये जिला कौन सा है? गिरिडीह। गिरिडीह जो है उत्तरी छोटा नागपुर प्रमंडल का हिस्सा है, इसलिए हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो कौन कौन से ज़िले में लागू होता है? तो ये छह जिलों, दुमका, पाकुड़, साहिबगंज, गोड्डा, देवघर और जामताड़ा में लागू होता है। नेक्स्ट देखते हैं पैंतालीसवां नंबर सवाल। संथाल परगना काश्तकारी अधिनियम उन्नीस सौ उनचास की धारा सत्ताईस के अनुसार बंजर भूमि के बंदोबस्ती हेतु जारी किए गए पट्टे के प्रपत्र की प्राप्तियाँ निम्नलिखित में से किसे उपलब्ध कराई जाएगी? तो इसका आंसर है भूस्वामी को। सॉरी, इसका आंसर जो है ऑप्शन नंबर सी है, यानी एक, दो, तीन और चार। तो किसे किसे पट्टी पट्टा उपलब्ध किया जा रहा है, पत्र उपलब्ध कराया जाएगा? उपायुक्त को, रैयत को, भूस्वामी को और ग्राम प्रधान को, इन चारों को प्रदान की जाएगी। तो संथाल परगना काश्तकारी अधिनियम उन्नीस सौ उनचास की धारा सत्ताईस के अनुसार बंजर भूमि हेतु जारी किए गए पट्टे के प्रपत्र की को चार प्रतियों में तैयार किया जाएगा, जिसे उपायुक्त को, रैयत को, भूस्वामी को और ग्राम प्रधान या मूल रैयत को उपलब्ध कराया जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। संथाल परगना काश्तकारी अधिनियम उन्नीस सौ उनचास की किस अनुसूची में आदिवासी या अर्ध आदिवासियों की सूची दी गई है? इसका आंसर है अनुसूची ख। संथाल परगना काश्तकारी अधिनियम उन्नीस सौ उनचास की अनुसूची ख में आदिवासियों व गैर आदिवासियों की सूची दी गई है। नेक्स्ट है फोर्टी सेवेंथ नंबर सवाल। संथाल परगना काश्तकारी अधिनियम उन्नीस सौ उनचास की किस धारा में यह प्रावधान किया गया है कि किसी पहाड़िया गाँव की खाली या बंजर भूमि का गैर पहाड़िया के साथ बंदोबस्त नहीं किया जा सकता है? इसका आंसर है धारा इकतालीस। संथाल परगना काश्तकारी अधिनियम उन्नीस सौ उनचास के धारा इकतालीस के प्रावधानों के अनुसार <clears throat> किसी पहाड़िया गाँव की खाली या बंजर भूमि को बंदोबस्ती गैर पहाड़िया के साथ नहीं किया जा सकता है। <clears throat> नेक्स्ट है, संथाल परगना काश्तकारी अधिनियम की किस धारा के अनुसार जमींदार द्वारा रैयत से लगान के अतिरिक्त वसूली करने पर दंड का प्रावधान है? इसका आंसर है ऑप्शन नंबर डी, धारा बावन। धारा बावन के अनुसार यदि कोई जमींदार अपने रैयत से दे लगान के अतिरिक्त कुछ और वसूल करता है तो उसे छह माह का साधारण कारावास या पांच सौ रुपए का अर्थदंड या फिर दोनों दिया जा सकता है। नेक्स्ट है फोर्टी नाइन्थ, मुंडारी खुटकट्टीदार प्रथा को किस वर्ष मान्यता प्रदान की गई? यह भी क्वेश्चन रिपीटेड है, पिछले सेट में ही आ चुका है। इसका आंसर है उन्नीस सौ तीन ईस्वी में मुंडारी खुटकट्टीदारी प्रथा को मान्यता प्रदान की गई। पचासवां नंबर सवाल है, भूमि अधिग्रहण पुनर्वास तथा पुनर्स्थापना अधिनियम 2013 में सार्वजनिक निजी भागीदारी के तहत विकास परियोजना के लिए भूमि अधिग्रहण हेतु कितने प्रतिशत भूमियों की सहमति का प्रावधान किया गया है? इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी, सत्तर से अस्सी प्रतिशत। तो भूमि अधिग्रहण पुनर्वास और पुनर्स्थापना अधिनियम 2013 में सार्वजनिक निजी भागीदारी के तहत विकास परियोजना के लिए भूमि अधिग्रहण हेतु सत्तर से अस्सी प्रतिशत भूस्वामियों की सहमति का प्रावधान किया गया है। नेक्स्ट देखते हैं इक्यावनवां नंबर सवाल।
तो जल्दी जल्दी हम खत्म करते हैं। निम्नलिखित पठारों पर विचार कीजिए। रांची का पठार, निचला हजारीबाग पठार, ऊपरी हजारीबाग का पठार। उपर्युक्त पठारों का उत्तर से दक्षिण के क्रम में व्यवस्थित करना है। तो ये तो काफी इजी है। सबसे ऊपर में आ जाएगा निचला हजारीबाग का पठार, उसके बाद कौन सा आएगा? ऊपरी हजारीबाग का पठार और रांची का पठार। यानी हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, दो, तीन और एक। झारखंड का सबसे झारखंड का जो सबसे ऊपरी हो जाएगा निचला हजारीबाग का पठार, उसके बाद होगा ऊपरी हजारीबाग का पठार और उसके बाद रांची का पठार। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा झारखंड की सबसे कम ऊंचाई वाला पठार है? तो इसका आंसर क्या है? निचला हजारीबाग का पठार क्षेत्र। सबसे ऊंचा कौन सा हो जाएगा? नेतरहाट का पठारी क्षेत्र। झारखंड के सबसे कम ऊंचाई वाला पठार निचला हजारीबाग का पठार है और इसकी समुद्र तल से ऊंचाई कितनी है? इसकी समुद्र तल से ऊंचाई है साढ़े चार सौ मीटर और फीट में देखा जाए तो चौदह सौ छिहत्तर फीट। छोटा नागपुर के बाहरी हिस्से में रहने के कारण इसे बाह्य पठार भी कहा जाता है। नेक्स्ट है नदी और उसका उद्गम। पहला है कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो यहाँ सबसे पहले ध्यान दिया कीजिए, नहीं है कि आंसर में वही निकालना है। पहला देखिए, उत्तरी कोयल नदी का उद्गम है रांची पठार, सकरी नदी छोटा नागपुर पठार, मयूराक्षी नदी पारसनाथ पहाड़ी, ब्राह्मणी नदी दुधवा पहाड़ी। इसका आंसर हो जाएगा मयूराक्षी नदी का गलत दिया हुआ है। मयूराक्षी नदी का उद्गम है दुमका में त्रिकूट पहाड़ी, ना कि पारसनाथ पहाड़ी, तो यह गलत है। जबकि ब्राह्मणी नदी का उद्गम दुधवा पहाड़ी से ही होता है। सकरी नदी छोटा नागपुर, उत्तरी रांची का पठार। नेक्स्ट है, झारखंड में माँ योगिनी मंदिर किस जिले में अवस्थित है? माँ योगिनी मंदिर अभी ऊपर वाले सवाल में ही हमने देखा कि ये गोड्डा जिले में है। झारखंड में माँ योगिनी मंदिर बारह कोपा पहाड़ी गोड्डा जिले में अवस्थित है। मान्यता है कि यहाँ माँ सती की दाहिनी जांघ गिरी थी, जिसकी आकृति प्रस्तर अंश में यहाँ स्थापित है। इस मंदिर की चर्चा महाभारत में गुप्त योगिनी के रूप में मिलता है तथा पांडवों ने अपने अज्ञात वर्ष में कुछ समय यहाँ व्यतीत किया था। नेक्स्ट, निम्नलिखित कोयला परियोजनाओं पर विचार कीजिए। तो पहला है रजरप्पा, दूसरा राजमहल, तीसरा दामोदर। उपर्युक्त में से कौन सी परियोजना झारखंड में विश्व बैंक की सहायता संचालित है? यह question same to same repeated है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर तीन, सॉरी ऑप्शन नंबर डी है, एक दो तीन, तीनों परियोजनाएं जो है विश्व बैंक की सहायता से संचालित है। और झारखंड में कौन कौन सी? रजरप्पा हो गया, राजमहल, दामोदर के अलावा झरिया, झरिया धनबाद में है, और झरिया के अतिरिक्त कतरास, ये भी धनबाद में है। तो झरिया, कतरास, दामोदर, राजमहल और रजरप्पा कोल परियोजना विश्व बैंक की सहायता से संचालित है। नेक्स्ट देखते हैं छप्पनवा नंबर सवाल, झारखंड राज्य के पश्चिमी दिशा में इनमें से कौन सा राज्य अवस्थित है? तो झारखंड के पश्चिम में कौन सा है? इसमें ज्यादा सोचने की तो जरूरत नहीं पड़ेगी। इसका आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश और छत्तीसगढ़ जिला। उत्तर में कौन से जिले है? बिहार है, दक्षिण में उड़ीसा जिला है, पूर्व में पश्चिम बंगाल और पश्चिम में है उत्तर प्रदेश और छत्तीसगढ़। झारखंड जो है पूरे पांच राज्यों के साथ अपनी सीमाएं साझा करता है। नेक्स्ट देखते हैं फिफ्टी सेवेंथ नंबर सवाल, छोटा नागपुर पठार के सबसे ऊंचे स्थान को कहा जाता है। तो सबसे ऊंचे स्थान को क्या कहा जाता है? पाट क्षेत्र कहते हैं।
नेक्स्ट देखते हैं 58 नंबर सवाल, झारखंड वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के संदर्भ में कौन सा कथन सही है यानी युग्म सुमेलित है? पहला संरक्षित वन यानी प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट, रक्षित वन, तो थोड़ा इंग्लिश में मैं हिंदी में थोड़ा कंफ्यूज हो जाती हूँ इसलिए मैं इसे छोड़ देती हूँ। देखिए ऑप्शंस के अनुसार संरक्षित वन पचहत्तर प्रतिशत, रक्षित वन है सत्रह दशमलव नौ प्रतिशत, अवर्गीकृत जो है सिक्स पॉइंट सेवन परसेंट है। उपर्युक्त में से कौन सा सही सुमेलित है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? फिफ्टी एट का डी हो जाएगा, सभी सही सुमेलित है। संरक्षित वन है, संरक्षित वन मीन्स क्या होता है? प्रोटेक्टेड फॉरेस्ट, तो ये पचहत्तर दशमलव तीन पाँच प्रतिशत है, जबकि रिजर्व फॉरेस्ट जो है सत्रह पॉइंट नाइन प्रतिशत है। तो ये आरक्षित होगा, रक्षित भी लिखा रहता है, आरक्षित भी होता है। इसलिए मैं एक बार इस प्रश्न को हमेशा इंग्लिश में एक बार देख लेती हूँ मैं, ताकि कोई कंफ्यूजन ना रहे। दामोदर नदी से धनबाद में निम्न में से कौन सी नदी मिलती है? दामोदर नदी से कौन सी नदी जो है धनबाद में मिलती है? वो है जमुनिया नदी। धनबाद में प्रवेश करते समय दामोदर नदी में आकर मिलती है जमुनिया नदी। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। उत्पादन की दृष्टि से झारखंड का सबसे बड़ा कोयला खान कनपुरा है। दूसरा है क्षेत्रफल की दृष्टि से झारखंड का सबसे बड़ा कोयला खान झरिया है। उपर्युक्त दोनों कथन में से कौन सा सही या गलत है चुनना है हमें। इसका आंसर हो जाएगा कोई भी नहीं, दोनों स्टेटमेंट जो है उल्टा दिया हुआ है। उत्पादन की दृष्टि से झारखंड का सबसे बड़ा कोयला खान झरिया है और क्षेत्रफल की दृष्टि से कनपुरा होगा। तो ये जो है एक दूसरे का स्टेटमेंट बदल दिया गया है। इकसठवां देखते हैं, झारखंड औद्योगिक पार्क नीति 2015 के तहत निजी क्षेत्र द्वारा सामान्य औद्योगिक पार्क की आधारभूत संरचना के निर्माण हेतु राज्य सरकार द्वारा अधिकतम डैश रुपए की वित्तीय सहायता उपलब्ध कराए जाने का प्रावधान है। इसका आंसर क्या है? दस करोड़। झारखंड औद्योगिक पार्क नीति 2015 के तहत निजी क्षेत्र द्वारा औद्योगिक पार्क के आधारभूत संरचना निर्माण हेतु राज्य सरकार द्वारा वित्तीय सहायता का प्रावधान इस प्रकार है। पहला, सामान्य औद्योगिक पार्क की स्थापना पर लागत का 50 प्रतिशत या अधिकतम 50 करोड़ रुपए तक का वित्तीय सहायता। दूसरा है विशिष्ट औद्योगिक पार्क की स्थापना हेतु विशिष्ट औद्योगिक पार्क की स्थापना पर लगान का 50 प्रतिशत या अधिकतम सात करोड़ रुपए तक का वित्तीय सहायता। <clears throat> बासठवां नंबर सवाल है, तो मेरा थोड़ा गला खराब हो गया है तो पानी पे कराती हूँ मैं। तो 62 नंबर सवाल है, झारखंड की नई खेल नीति 2020 में खिलाड़ियों व कोच को प्रोत्साहित करने हेतु निम्नलिखित में से कौन से पुरस्कार देने का प्रावधान है? तो झारखंड की खेल नीति जो है लेटेस्ट वाला 2020 का मैंने पीडीएफ जो है टेलीग्राम ग्रुप पे दिया है, तो आप उसमें जाकर ले सकते हैं। उसमें पूरा प्रावधान दिया हुआ है, क्या क्या है, कौन से अवार्ड दिए जाएंगे, कौन से छूट, पुरस्कार, सारी चीजें। इसका आंसर हो जाएगा जयपाल सिंह मुंडा अवार्ड। झारखंड की नई खेल नीति 2020 में खिलाड़ियों व कोच को प्रोत्साहित करने हेतु जयपाल सिंह मुंडा अवार्ड दिया जाएगा। नेक्स्ट है, झारखंड की पुनर्स्थापना एवं पुनर्वास नीति के अनुसार कृषि श्रमिक है। इसका आंसर है दोनों, यानी क्या है, ऐसा व्यक्ति जो अनुसूचित क्षेत्र में प्रभावित क्षेत्र की घोषणा की तारीख से पूर्व कम से कम 30 वर्षों से निवास करता हो तथा पारिश्रम शारीरिक श्रम द्वारा कृषि भूमि अर्जित करता हो। दूसरा है ऐसा व्यक्ति जो गैर अनुसूचित क्षेत्र में प्रभावित क्षेत्र की घोषणा की तारीख से पूर्व कम से कम 15 वर्षों से निवास करता हो तथा शारीरिक श्रम द्वारा कृषि भूमि अर्जित करता हो। इसका आंसर ऑप्शन नंबर सी।
चौसठ है, किस वर्ष झारखंड राज्य स्टार्टअप नीति की घोषणा की गई? झारखंड स्टार्टअप की नीति की घोषणा 2016 में की गई थी। वर्ष 2016 में झारखंड राज्य स्टार्टअप नीति की घोषणा की गई थी। पैंसठवां नंबर सवाल है, झारखंड राज्य पर्यटन नीति की घोषणा कब की गई थी? 2015 में। नेक्स्ट है छियासठवां नंबर सवाल, झारखंड राज्य पुनर्स्थापना एवं पुनर्वास नीति के संदर्भ में सत्य कथन की पहचान कीजिए। पहला कथन है, पुनर्स्थापना एवं पुनर्वास नीति में कुल दस अध्याय है। दूसरा है, यह नीति 15 नवंबर सन 2009 में 9 से लागू है। उपर्युक्त दोनों कथन सही है या फिर दोनों कथन गलत है? इसका आंसर है दोनों कथन गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि इसमें दस नहीं कुल नौ अध्याय है। झारखंड पुनर्स्थापना एवं पुनर्वास नीति में नौ अध्याय है और ये 25 जुलाई को 25 जुलाई 2008 से लागू है। उपर्युक्त दोनों कथन असत्य है। झारखंड पुनर्स्थापना एवं पुनर्वास नीति में कुल नौ अध्याय है और यह 25 जुलाई 2008 से लागू है। नेक्स्ट है सिक्सटी सेवंथ नंबर सवाल, झारखंड के निम्नलिखित औद्योगिक पट्टियों में से कौन सबसे विस्तृत है? इसका आंसर है दामोदर औद्योगिक, दामोदर घाटी औद्योगिक पट्टी सबसे ज्यादा विकसित है। यह झारखंड में सबसे विस्तृत औद्योगिक पट्टी है और इसका विस्तार कहाँ से है? खलारी से कुमारधुबी तक। 68 है, निम्नलिखित उद्योगों में से कौन निजी क्षेत्र का उद्योग है? पहला है बोकारो स्टील लिमिटेड, दूसरा है इंडियन एल्युमिनियम कंपनी, तीसरा है बिहार स्पंज आयरन। इस तरीके का एक और सवाल पिछली बार पूछा गया था, बस ऑप्शन उसमें अलग थे, अगर आपको याद हो तो, और अगर आपने देखा होगा तो। इसका आंसर क्या होगा? दो और तीन जो है निजी क्षेत्र की है और बोकारो तो आपको पता होगा ये steel authority of India limited के अंतर्गत सरकारी है। बोकारो इस्पात लिमिटेड सार्वजनिक क्षेत्र का उद्योग है, जबकि इंडियन एल्युमिनियम कंपनी और बिहार स्पंज आयरन निजी क्षेत्र के अंतर्गत है। नेक्स्ट है, झारखंड का सबसे अधिक पुरुष साक्षरता दर वाला जिला कौन सा है? यह है रांची जिला। झारखंड में रांची सबसे अधिक साक्षरता दर, कितनी साक्षरता दर है रांची की? Seventy six point zero six percent. तो पॉइंट देने में थोड़ा, रांची में सबसे अधिक पुरुष साक्षरता दर है कितना? 84.26 परसेंट और सबसे अधिक महिला साक्षरता भी रांची में ही है 67.44 परसेंट। मतलब अगर रांची की बात की जाए तो रांची में साक्षरता दर है 76.06 परसेंट और पुरुष साक्षरता दर बोले तो 84.26 परसेंट और महिला साक्षरता दर 67.44 परसेंट। सत्तर नंबर देखते हैं, झारखंड आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 के अनुसार राज्य में राष्ट्रीय राजमार्ग की कुल लंबाई कितनी है? राष्ट्रीय राजमार्ग की कुल लंबाई कितनी है? तो ये किसके अनुसार पूछा जा रहा है? आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 के अनुसार। इसका आंसर हो जाएगा 3367 किलोमीटर, यानी 3367 किलोमीटर है। और अगर राजकीय राजमार्ग की कुल लंबाई पूछा जाए तो 123 1.9 किलोमीटर, यानी 1231.9 किलोमीटर। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट है, भारत का प्रथम तांबा उद्योग घाटशिला की स्थापना कब हुई थी? घाटशिला की स्थापना हुई थी 1924 ईस्वी में। तांबा शोधन हेतु घाटशिला में ही 1930 में इंडियन कॉपर कॉर्पोरेशन ने तांबा शोधन केंद्र की स्थापना की थी। नेक्स्ट देखते हैं 72, मुख्यमंत्री सुकन्या योजना के तहत लाभार्थी को बालिका के विवाह हेतु कुल राशि कितनी राशि का लाभ प्रदान किया जाता है? इसका आंसर है चालीस हजार रुपए। मुख्यमंत्री सुकन्या योजना की शुरुआत जो है बालिका दिवस 24 जनवरी जनवरी 2019 को जो है चाईबासा से की गई थी। और इस योजना के अंतर्गत सामाजिक, आर्थिक और जातीय जनगणना के आधार पर पिछड़े वर्ग के लोगों के यहाँ पुत्री के जन्म पर जन्म से उनकी 18 वर्ष की आयु पूरी होने तक सात चरणों में, कितने चरणों में? सात चरणों में चालीस हजार रुपए का लाभ प्रदान किया जाएगा। इसके तहत प्रदान की जाने वाली राशि का भुगतान पुत्री की मां के बैंक खाते के माध्यम से किया जाएगा। नेक्स्ट है तिहत्तरवां नंबर सवाल, ग्रामीण योजनाओं खासकर मनरेगा के तहत भ्रष्टाचार मुक्त कार्यों का संपादन व जागरूकता फैलाने वाले चर्चित विदेशी ज्या द्रेंज मूलतः किस देश के हैं? विदेशी ज्या द्रेंद्र किस देश के हैं? तो ये है बेल्जियम। बेल्जियम के निवासी ज्या द्रेज प्रख्यात अर्थशास्त्री है। ये रांची विश्वविद्यालय के अतिथि लेक्चरर है और साथ ही देश के विभिन्न विश्वविद्यालय में पढ़ाते हैं। मनरेगा कानून का प्रारूप तैयार करने में इनकी महत्वपूर्ण भूमिका रही है। इनका नाम जो है ज्या द्रेंज, थोड़ा यूनिक नाम लग रहा है क्योंकि हमने कभी नहीं सुना इसलिए। नेक्स्ट है सेवेंटी फोर्थ नंबर सवाल, झारखंड सरकार द्वारा संचालित भीमराव अंबेडकर आवास योजना के तहत आवास उपलब्ध कराया जाता है। तो किन्हें भीमराव अंबेडकर योजना के तहत विधवाओं महिलाओं को जो है आवास प्रदान किया जाता है। और इस योजना की शुरुआत कब हुई थी? 2016 में। नेक्स्ट देखते हैं, वेद व्यास आवास योजना के तहत आवास प्रदान किया जाता है, अलग को जो है इसके तहत प्रदान किया जाता है। और इस योजना की शुरुआत 2017-18 में की गई थी। नेक्स्ट है झारखंड प्रतिपूरक वनीकरण कोष प्रबंधन एवं योजना प्राधिकरण, जिसे कैंपा कहते हैं, कैंपा का गठन कब हुआ था? तो यहाँ पे देखिए झारखंड पहला शब्द देख लीजिए, पहला झारखंड प्रतिपूरक यानी झारखंड कैंपा की बात की जा रही है, तो इसकी स्थापना हुई थी सन 2009 में। और अगर सिर्फ कैंपा बोलता तो इसकी स्थापना हुई थी 2006 में। वनों का संरक्षण, वन्य जीवों का प्रबंधन व विकास करने हेतु झारखंड प्रतिपूरक वनीकरण कोष, इसका फुल फॉर्म भी याद रखिएगा, प्रबंधन एवं योजना प्राधिकरण का गठन सन 2009 में हुआ था। Jharkhand compensatory afforestation fund management and planning authority इसका फुल फॉर्म है। नेक्स्ट है विश्व में बाघों की प्रथम जनगणना कब हुई थी? 1932 में। ये क्वेश्चन तो है रटा गया होगा, इतनी बार आता है ये। विश्व स्तर पर बाघों की पहली जनगणना 1932 ईस्वी में बेतला राष्ट्रीय उद्यान में की गई थी। बेतला झारखंड का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान है और यहाँ ही उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में प्रोजेक्ट टाइगर, प्रोजेक्ट टाइगर की शुरुआत यहीं पे हुई थी। कथन और कारण वाला फिर से क्वेश्चन आ गया है। झारखंड में वन देश के राष्ट्रीय औसत से कम है। दूसरा है झारखंड में वन राष्ट्रीय वन नीति के लक्ष्य से कम है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? पहला स्टेटमेंट गलत है, दूसरा कथन सही, मतलब कारण सही है। कैसे? कि वन स्थिति रिपोर्ट जो है, वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार देश में राष्ट्रीय औसत 21 प्रतिशत से अधिक वन क्षेत्र का विस्तार झारखंड में 29.76 परसेंट है, परंतु राष्ट्रीय वन नीति के लक्ष्य से ये आंकड़ा कम है। तो मैंने क्या गलत बता दिया? झारखंड में वन देश के राष्ट्रीय औसत से कम है, तो ये तो गलत ही है ना। देश में कितना इक्कीस परसेंट होना, जबकि झारखंड में है 29.76 परसेंट।
और तो इसमें जो उड़ान की बुक में दिया हुआ आंसर कितना है, दोनों कथन सत्य है किंतु कथन कारण का सही व्याख्या नहीं करता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, दोनों कथन सत्य है। मेरे अकॉर्डिंग तो पहला कथन गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि झारखंड में जो है वन देश के राष्ट्रीय औसत से तो अधिक है, कम नहीं है। तो इसका एक बार आप देख लीजिए, पर मैं जो है बता रही हूँ इसका आंसर होना चाहिए कथन गलत है, कारण सत्य है। चलिए आगे देखते हैं, इसका एक बार आप जरूर देख लीजिएगा और आप कमेंट में जरूर बताइएगा कि आपके अकॉर्डिंग इसका आंसर क्या है। चलिए आगे देखते हैं। झारखंड सरकार द्वारा वन्य जीव अभयारण्यों में कितने वर्ष हेतु वन्य जीव प्रबंधन योजना की शुरुआत की गई है? इसका आंसर है दस वर्ष। झारखंड सरकार द्वारा वन्य जीव अभयारण्यों में दस वर्ष की अवधि के लिए वन्य जीव प्रबंधन योजना की शुरुआत की गई है। नेक्स्ट देखते हैं अस्सी नंबर, बीस क्वेश्चन और बचे हैं तो जल्दी से उन्हें भी हम खत्म करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा पक्षी विहार उत्तरी छोटा नागपुर प्रमंडल क्षेत्र में नहीं है? नहीं है, ठीक है। पहला देखिए उधवा कहाँ पे है? उधवा है साहिबगंज में, तो ये कौन सा प्रमंडल में आ जाएगा? उधवा हो जाएगा संथाल परगना प्रमंडल में, ठीक है। तो इसका आंसर तो पहला ही हो गया। जबकि तिलैया कोडरमा में है तो उत्तरी छोटा नागपुर प्रमंडल में होगा। तेनुघाट पड़ता है बोकारो जिला में, चंद्रपुरा भी बोकारो जिला, सॉरी तेनुघाट रामगढ़ जिला में पड़ता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए। उधवा पक्षी विहार साहिबगंज संथाल परगना प्रमंडल में है, जबकि तेनुघाट व चंद्रपुरा पक्षी विहार बोकारो तथा तिलैया पक्षी विहार कोडरमा जिले में है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं एटी वन नंबर सवाल, झारखंड राज्य में प्रति व्यक्ति वनों का आच्छादन कितना है? झारखंड राज्य में प्रति व्यक्ति वनों का आच्छादन कितना है? Zero point zero point zero point zero eight percent. Jharkhand राज्य में प्रति व्यक्ति वनों का आच्छादन है zero point zero eight hectare, hectare प्रतिशत नहीं हेक्टेयर, ठीक है। इनमें से कौन सा कृषि जलवायु प्रदेश झारखंड राज्य में विस्तारित नहीं है? कल के प्रश्नों में मैंने ये करवाया हुआ है। इसका आंसर क्या होगा? सी हो जाएगा, दक्षिण पश्चिमी पठारी कृषि जलवायु प्रदेश। तो झारखंड में, झारखंड राज्य में दक्षिण पश्चिमी पठारी कृषि जलवायु प्रदेश का विस्तार नहीं है, जबकि दक्षिण पूर्वी पठारी कृषि जलवायु प्रदेश है, पश्चिमी पठारी कृषि जलवायु प्रदेश और मध्य एवं उत्तरी उत्तर पूर्वी पठारी कृषि जलवायु प्रदेश है। 83 है, झारखंड राज्य का पहला तितली पार्क कहाँ स्थापित किया जा रहा है? तो झारखंड राज्य का पहला तितली पार्क बिरसा जैविक उद्यान और मांझी में स्थापित किया जा किया गया है दो करोड़ रुपए की लागत से, और ये झारखंड राज्य का पहला तितली पार्क है। नेक्स्ट एटी फोर्थ नंबर सवाल है, इनमें से किस देश की एक ख्याति प्राप्त कंपनी को झारखंड राज्य में ठोस कचरा आधारित बिजली उत्पादन हेतु संयंत्र लगाने की सहमति प्रदान की गई है? इसका आंसर हो जाएगा जापान की हिताची कंपनी। तो दो मिनट गाइस, तो 84 नंबर का आंसर क्या था? जापान। जापान की हिताची कंपनी को झारखंड राज्य में ठोस कचरा आधारित बिजली उत्पादन की सहमति प्रदान की गई है। नेक्स्ट है पचासी नंबर सवाल, झारखंड जैव विविधता बोर्ड का गठन कब किया गया था? तो झारखंड जैव विविधता बोर्ड का गठन कब हुआ था? सन 2015 में।
सॉरी सॉरी सॉरी, तो चलिए आंसर देखते हैं क्या होगा। ऑप्शन नंबर डी। एक्सप्लेनेशन में क्या दिया हुआ? झारखंड जैव विविधता बोर्ड का गठन 20 दिसंबर 2007 को हुआ था, लेकिन ऑप्शन डी दे दिया गया है तो गलती से दिया होगा। झारखंड जैव विविधता बोर्ड का गठन 20 दिसंबर 2007 को किया गया था। इसका प्रमुख उद्देश्य राज्य में जैव विविधता का संरक्षण करना, इसके घटकों का सतत प्रयोग सुनिश्चित करना तथा इसके लाभों का उचित व समान वितरण सुनिश्चित करना है। छियासी नंबर है, वन अधिकार अधिनियम के तहत वन भूमि का पट्टा दिया जाता है। तो वन अधिकार अधिनियम के अनुसार इसका आंसर क्या है? वनवासी और अनुसूचित जनजाति को, यानी आंसर हो जाएगा डी। वन अधिकार अधिनियम के अंतर्गत वन भूमि का पट्टा वनवासी तथा अनुसूचित जनजाति को दिया जाता है। 87 है, झारखंड जैव विविधता बोर्ड का गठन किस वर्ष हुआ था? झारखंड जैव विविधता बोर्ड का गठन 2007 में हुआ था। तो ये दो दो बार दे, दे दिया गया है। इसके ऊपर भी एक सवाल सेम इसी लाइन में है, झारखंड जैव विविधता बोर्ड का गठन कब हुआ था? 2007 में। चलिए आगे देखते हैं, झारखंड राज्य के निम्नलिखित में से कौन से स्थान जैव विविधता समृद्धि की दृष्टि से महत्वपूर्ण है? तो कौन सा है झारखंड जैव विविधता के लिए? तो नेतरहाट पहाड़ी, सारंडा वन और दालमा पहाड़ी, तीनों विकल्प के सभी राज्य में जैव विविधता समृद्धि की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। एटी नाइन्थ नंबर सवाल है, किसी आपदा की आशंका की स्थिति में या उसके प्रभाव से निपटने हेतु राज्य कार्यकारिणी समिति आपदा संवेदनशील या प्रभावित क्षेत्र में वाहनों के प्रवेश पर रोक लगा सकती है, किसी व्यक्ति के प्रवेश पर रोक लगा सकती है। इसका आंसर होगा दोनों, यानी ऑप्शन नंबर सी। आपदा प्रबंधन अधिनियम 2005 की धारा 24 के अनुसार किसी आपदा की आशंका की स्थिति में या उसके प्रभाव से निपटने हेतु राज्य कार्यकारिणी समिति आपदा संवेदनशील या प्रभावित क्षेत्र में वाहनों या किसी व्यक्ति के प्रवेश को रोक सकती है। 89 हो गया, 90 देखते हैं। आपदा के दौरान राहत कार्य सुनिश्चित समुचित संचालन हेतु गठित राज्य आपदा कार्यवाही कोष में केंद्र सरकार की हिस्सेदारी कितनी है? इसका आंसर है पचहत्तर प्रतिशत। आपदा के दौरान राहत कार्य के समुचित संचालन हेतु गठित झारखंड राज्य आपदा कार्रवाई कोष में सरकार की हिस्सेदारी है पचहत्तर प्रतिशत। नाइन्टी वन है, यद्यपि झारखंड राज्य नाइन्टी वन यद्यपि झारखंड राज्य विभिन्न प्रकार की आपदाओं से ग्रसित रहता है, फिर भी झारखंड में निम्नलिखित में से कौन सी आपदा की संभावना सबसे कम है? ऑप्शन है खनन दुर्घटना, सूखा, जंगल में आग और ज्वालामुखी। इसका आंसर है ज्वालामुखी। भूकंप व ज्वालामुखी जैसी आपदाओं की दृष्टि से झारखंड अत्यंत कम संवेदनशील क्षेत्र में शामिल है, जबकि विभिन्न प्रकार के खनिजों के खनन के कारण यहाँ पर खनन दुर्घटना, वर्षा में कमी के कारण सूखा और जंगल की बहुतायत के कारण जंगल में आग की संभावनाएं बनी रहती है। 92 है, झारखंड राज्य में औद्योगिक आपदा प्रबंधन से संबंधित गतिविधियों का संचालन इनमें से किसके द्वारा किया जा रहा है? तो एक बार फिर से पढ़ते हैं, झारखंड राज्य में औद्योगिक आपदा प्रबंधन से संबंधित गतिविधियों का संचालन किसके द्वारा किया जाता है? इसका आंसर है मेकोन। झारखंड राज्य में औद्योगिक आपदा प्रबंधन से संबंधित गतिविधियों का संचालन मेकोन के द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट है 93 नंबर सवाल, झारखंड राज्य में राज्य एवं जिला स्तर पर आपदा प्रबंधन अधिनियम के तहत गठित आपातकालीन ऑपरेशन केंद्रों को किसके माध्यम से जोड़ा गया है? तो किसके माध्यम से जोड़ा गया है? We sat के माध्यम से जोड़ा गया है।
94 है, रांची के मोरहाबादी मैदान में झारखंड जनजातीय महोत्सव 2022 का आयोजन किस तारीख को किया गया? इसका आंसर क्या है? 94 का ऑप्शन नंबर बी, 9 से 10 अगस्त। तो 9 से 10 अगस्त 2022 को रांची के मोरहाबादी मैदान में झारखंड जनजातीय महोत्सव 2022 का आयोजन किया गया था। इस कार्यक्रम के मुख्य अतिथि छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल थे। 95 है, स्वच्छ सर्वेक्षण 2022 में झारखंड को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? इसका आंसर है दूसरा। स्वच्छता सर्वेक्षण 2022 में झारखंड को दूसरा स्थान प्राप्त हुआ है। इस सर्वेक्षण में झारखंड को 100 शहरी निकाय वाले राज्यों में दूसरा स्थान प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट है, छत्तीसवें राष्ट्रीय खेलों में झारखंड को कितने पदक प्राप्त हुए थे? तो छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल में झारखंड को तेरह पदक प्राप्त हुए थे। छत्तीसवें राष्ट्रीय खेलों का आयोजन झारखंड के सॉरी छत्तीसवें राष्ट्रीय खेलों में झारखंड के 222 सदस्यीय खिलाड़ियों की टीम ने भाग लिया था, जिसमें झारखंड को विभिन्न खेल स्पर्धाओं में तीन स्वर्ण, पाँच रजत एवं पाँच कांस्य सहित कुल तेरह पदक प्राप्त हुए। झारखंड में वर्ष 2024 तक कितने घरों में नल से जल पहुँचाने का लक्ष्य है? इसका आंसर है इकसठ दशमलव दो एक लाख। जल जीवन मिशन योजना के तहत वर्ष 2024 तक झारखंड के इकसठ पॉइंट दो एक लाख घरों में नल से जल पहुँचाने का लक्ष्य है। वर्तमान में राज्य में जल जीवन मिशन की उपलब्धि चौबीस दशमलव तीन ज़ीरो प्रतिशत है, जबकि राष्ट्रीय औसत है चौवन दशमलव तीन पाँच प्रतिशत। अब 98 नंबर सवाल देखते हैं। अब हमारे दो सवाल ही बच गए हैं। 98 है, झारखंड में किस कलाकार को संगीत नाटक का काउंसिल सदस्य मनोनीत किया गया है? संगीत नाटक का काउंसिल मेंबर किसे नियुक्त किया गया है? नंदलाल नायक को। झारखंड के नंदलाल नायक को संगीत नाटक एकेडमी का काउंसिल सदस्य मनोनीत किया गया है। झारखंड में पहली बार किसी स्थानीय लोक कलाकार को यह पद प्रदान किया गया है? तो नंदलाल नायक। निन्यानवे है, छत्तीसगढ़ में आयोजित global tribal sorry global tribal queen 2022 की विजेता कौन बनी है? आंसर हो जाएगा पूज लकड़ा। चलिए आगे देखते हैं। आज का आखिरी सवाल है, डूडल फॉर गूगल चित्रकला प्रतियोगिता में टॉप ट्वेंटी में चयनित होने वाली झारखंड की छात्रा कौन बनी? इसका आंसर है पीहू कच्छप। सच्चिदानंद ज्ञान भारती मॉडल स्कूल की छात्रा पीहू कच्छप का डूडल फॉर गूगल चित्रकला में टॉप ट्वेंटी में चयन किया गया। पीहू ने अपने पेंटिंग में ग्रीन एनर्जी, क्लीन एनर्जी को दिखाया है। तो ये सारे प्रश्न कंप्लीट होते हैं और इसका उत्तर माला एक बार मैं दिखा देती हूँ। तो गाइज वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching, bye bye.